नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आज के अपडेट्स के मेरे इस वीडियो में। तो एक लेटेस्ट अपडेट सेबी के तरफ से आ रहा है दोस्तों, इसमें बताया जा रहा है कि केवाईसी, जो आज केवाईसी की लास्ट डेट थी, अगर आपके पास डीमेट अकाउंट है, डीमेट अकाउंट में केवाईसी की लास्ट डेट आज 30 सितंबर थी, उसे बढ़ाकर 31 दिसंबर 2021 कर दिया गया है। ये बहुत बड़ा फैसला लिया है साहब। तो जिन लोगों ने केवाईसी नहीं कराया है वो 31 दिसंबर तक अपनी केवाईसी करा लें। तो साहब आपको जैसा पता ही है कि हमारे लिए जो ये केवाईसी होती है इसकी कितनी इंपॉर्टेंस होती है। इसका एक सर्कुलर आया था दोस्तों सेबी के द्वारा अप्रैल 2021 में। इसमें उन्होंने कहा था कि जिन लोगों को दोबारा, मतलब जिन लोगों के डीमेट अकाउंट है उन्हें दोबारा केवाईसी कराने की आवश्यकता पड़ेगी। जिनके पुराने या नए डीमेट थे सबको केवाईसी के लिए एलिजिबल किया गया था। तो जिनके पास डीमेट अकाउंट है, जिन्होंने डीमेट अकाउंट खुलवा रखा है, वो ब्रोकर से अपने संपर्क करें और साहब इसमें अपनी केवाईसी की प्रक्रिया को पूरा करें। तो आज भी मेरे पास बहुत से लोग आ रहे थे जिन्होंने केवाईसी अपडेशन नहीं कराया था। तो अब इसकी एक नई डेट आ गई है जो 31 दिसंबर 2021 है, यानी 2021 तक आप इस केवाईसी अपडेशन को करा सकते हैं अपने डीमेट खाते में। पहले ये साहब जुलाई 31 थी, उसको बढ़ाया गया 30 सितंबर किया गया और आज दोबारा इसको बढ़ा के 31 दिसंबर 2021 कर दिया गया है। तो जिन्होंने अभी तक अपने डीमेट का केवाईसी नहीं कराया है वो कृपया अपने ब्रोकर से जाके संपर्क करें और अपने डीमेट का केवाईसी तत्काल कराएं। ये केवाईसी क्या होता है, कैसी प्रोसेस होती है, ये आपका ब्रोकर आपको बिल्कुल अच्छी तरह समझा सकता है। जो खाते मेरे पास हैं, यानी कि जो डीमेट अकाउंट मेरे यहाँ पर हैं, उन्हें कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है, वो उनके लगभग लगभग सभी के केवाईसी पूरे हो चुके हैं। फिर भी कोई दिक्कत हो तो आप मेरे Telegram चैनल पे जाइए या WhatsApp पे मेरे साथ कन्वर्सेशन के द्वारा पता करें।